लौह भी देखते हैं पुरानी कठाव में हम लोग पूजा करते समय दूप दीब का बहुत इस्तिमाल करते हैं या फिर हम कभूर का भी इस्तिमाल करते हैं लेकिन उनका इस्तिमाल करते हैं हम अपनी जीवन में सुख और समरीदी को पाने के लिए इन चीजों का इस्तिमाल करते हैं कहा जाता है कि पूजा इनके बिना सफल नहीं हो पाती है यदि आप चाहते हैं कि आपकी पूझा सही से हो और भगवान भी आपकी पूझा को अरफित करें वह हैं आपके लिए खास बन जाए तो इसलिए आप उन पूझा में सामग्री का इस्टेमाल किया जाता है हम अबसर देखते हैं, जब भी किसी भी पूजा का आवाहन कर रहे हैं, तो उस आवाहन में हम लोग सामगरी को जरूर सामिल करते हैं, उसमें कहितरी की चीजे होती हैं, जैसे कपूर, लॉग, गूगल, या फिर सामगरी, सभी सामगरी मिक्सित होती हैं, जिसमें हम चीजे मि पूजा के लिए इस्तिमाल करते हैं या विरम कहीं सिंदूर भी इस्तिमाल में होता है और बता से भी हम पूजा के लिए ही इस्तिमाल करते हैं इनी सरसों और लौपान का भी हम इस्तिमाल कर सकते हैं हम चाहते हैं कि हमारी पूजा अच्छे से हो जाए जिससे कि हमारी सारी पन हो जाए और आपके घर में सुक बना रहे आपके परिवार के बीच में आपकी दामपती जीवन में भी हमेशा सुक में रहे तो इसके पूझा करते बद इन चीजों का फास क्यार रखें यदि आप सुभिर शाम अपने घर में कपूर जलाते हैं तो वह आपके घर की सारी नकारत्मकता को दूर करता है और जो भी नकारत्मकता है उसे सकारत्मकता में परिवतल कर देता है ऐसा करने से आपकी घ्याल के विचार भी पॉजिटिव हो जाते हैं जिससे आपको सुख में जीवन में रहे कर दो